तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Prashant Sharma और आज हम एनालाइज करेंगे KOTAK Mahindra Bank को और डिटेल में हम इस बैंक का एनालिसिस करेंगे। सबसे पहले हम बैंक का पूरा अच्छे से बिजनेस प्रोफाइल चेक करेंगे और उसके बाद हम बैंक के इंपॉर्टेंट की रेशो और फाइनेंशियल डेटा चेक करेंगे। पिछले पाँच साल का पूरा फाइनेंशियल डेटा चेक करेंगे जिससे हमें बैंक के बारे में अच्छे से नॉलेज मिल सके कि बैंक में पिछले पाँच साल में क्या प्रॉफिट की और क्या रेवेन्यू वगैरह ग्रोथ आई है। और उसके साथ साथ हम इस आ, सारे एनालिसिस के थ्रू एक हेल्प ले सकें अपने Invesment डिसीजन में कि अगर हम अपना पैसा इस बैंक में इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं तो बैंक की प्रोफाइल कैसी है, और अगर हमने ऑलरेडी अपना पैसा इन्वेस्ट किया है तो हमें क्या करना चाहिए, अपना पैसा इन्वेस्टेड रखना चाहिए या फिर बैंक से एग्जिट कर लेना चाहिए। दूसरी बात आपको एक और बता दें कि ये वीडियो हम अपने सब्सक्राइबर्स की डिमांड पे बना रहे हैं और आप भी चाहते हैं कि हम किसी कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस आपके लिए करें तो आप हमारे वीडियो कमेंट बॉक्स में उस कंपनी का नाम लिख सकते हैं और हम कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द वीडियो बना के आपको उसके बारे में डिटेल नॉलेज दे दें। तो चलिए अब हम बात करते हैं अपने बैंक के बारे में। और यहाँ पे देखिए बैंक का बिजनेस प्रोफाइल, तो जैसा कि आप देख रहे होगे पूरा लिखा हुआ है कि present across the entire value chain, यानी कि हर तरह के प्रोडक्ट, हर तरह की सर्विस कंपनी प्रोवाइड करती है, बैंक प्रोवाइड करता है और साथ साथ सभी टाइप के कस्टमर्स को भी कैटर करता है। ऐसा नहीं कि स्मॉल फाइनेंस बैंक है तो सिर्फ विलेजेस में या टाउन्स में अपना सर्विसेज ज़्यादा देनी है, हर तरह के कस्टमर को हैंडल करता है। बड़े बड़े कॉर्पोरेट्स, बड़े बड़े H N I customers, middle class, lower middle class, सब तरीके के बैंक को यहाँ पे जो कस्टमर्स हैं उनको अपनी सर्विस प्रोवाइड करता है और उसी टाइप के सारे प्रोडक्ट जो हैं वो डिज़ाइन किए हुए हैं। बात करें डिटेल में तो सबसे पहले बात करते हैं होलसेल बैंकिंग की। तो होलसेल बैंकिंग में बैंक है तो उसमें corporate loans, trade finance, banking, business banking, forex, treasury, इस तरह की सारी सर्विस देते हैं। फिर कमर्शियल बैंकिंग बात करें तो एग्रीकल्चर फाइनेंस है, tractor finance, commercial vehicles, construction equipment, micro finance, gold loan, इस तरह के सारे लोन बैंक प्रोवाइड करता है। कंज्यूमर बैंक की बात करें तो ब्रांच बैंकिंग, यानी कि ब्रांच खोल के सारे काम करते हैं, डिपॉजिट लेना और पैसे निकाल के लोगों को देना, वो सब चीज़ें हो गई। Home loan, loan against property, personal loan, consumer finance, credit card, small business loan, इस तरह के सारे सर्विस जो ये कंज्यूमर बैंकिंग अंदर देते हैं। उसके अलावा अदर फाइनेंशियल सर्विस में बात करें तो प्राइवेट बैंकिंग या इसको बोलते हैं प्रायोरिटी बैंकिंग, जो बड़े बड़े लोग होते हैं, ज़्यादा पैसे वाले हैं, वो उस तरह की सर्विस यूज़ करते हैं। फिर कार लोन है, टू व्हीलर लोन्स है, mutual finance, life insurance, general insurance, investment banking, इस तरह के सारे काम जो हैं ये इन अदर फाइनेंशियल सर्विस में करते हैं। दूसरी बात आपको बताएं कि मार्केट कैपिटल के हिसाब से इंडिया का चौथा सबसे बड़ा बैंक है और काफ़ी अच्छा बिजनेस है, काफ़ी अच्छे से ऑलरेडी बिजनेस जो है वो जो अपना मार्केट शेयर है वो ये बैंक एक्वायर कर चुका है। उसके अलावा बात करें कि wide range of customer coverage, बहुत ही अच्छे से सारे टाइप के कस्टमर जो पहले बात की थी उनको कैटर करता है। बात करें कॉर्पोरेट और इंस्टीट्यूशन की तो उसमें very large corporates, large emerging corporates, SME, इस तरह के सारे ही क्लाइंट्स को अपनी सर्विस देते हैं। उसमें मेन मेन सर्विस क्या होती है, Invesment बैंकिंग है, कॉर्पोरेट बैंकिंग प्रोडक्ट्स ऑफर करते हैं, सैलरी अकाउंट लोगों के लिए खोलते हैं। इस तरह के सारे सर्विस जो ये अब बड़े बड़े कॉर्पोरेट्स और इंस्टीट्यूशन को देते हैं। उसके बाद करें इंडिविजुअल कस्टमर्स की, तो उसमें भी सारी सर्विसेज हैं। जैसे बात की थी एच एन आई है, एफ्लुएंट कस्टमर्स हैं, मास एफ्लुएंट है और मास है। एफ्लुएंट मतलब थोड़ा सा एच एन आई से कम हो गए, मास वाले बात करें तो अपर मिडिल क्लास हो गए, सॉरी मास एफ्लुएंट वाले अपर मिडिल क्लास हो गए और मास वाले मिडिल क्लास और उससे लोअर वाले हो गए। इसमें देखें तो सारी सर्विसेज हैं, प्राइवेट और प्रायोरिटी बैंकिंग है, कमर्शियल बैंकिंग है, consumer loans, mutual fund, insurance, इस तरह के सारी सर्विस देते हैं। और जो मासेज हैं उसमें Kotak 811, ये एक इनका जीरो बैलेंस वाला अकाउंट है, ये उन लोगों के लिए खोलते हैं और साथ साथ माइक्रो फाइनेंस की सारी सर्विस देते हैं। तो बहुत अच्छे से हर तरह के कस्टमर्स को और हर तरह की सर्विस को ये बैंक आज के में प्रोवाइड कर रहा है। और अब हम चेक करते हैं बैंक के लेटेस्ट डेटा को। उसके अंदर बैंक के सारे इंपॉर्टेंट की रेशियोज भी दिए हैं और बहुत सारे दूसरे पैरामीटर भी हैं जो बैंक के बारे में हमें चेक करने चाहिए, इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं। और ये डेटा है, ये लेटेस्ट है, क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स जो आए हैं फाइनेंशियल 24 के, उसके हिसाब से सारा डेटा है, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख ही रहोगे। सो देखें तो पीएटी यानी कि प्रॉफिट आफ्टर टैक्स या इसको बोलते हैं नेट प्रॉफिट। तो पिछले तीन महीने का जो क्वार्टर रखा था उसका ही तीन हज़ार करोड़ का बैंक का प्रॉफिट है, यानी कि साल की एवरेज लगा लें तो बारह हज़ार करोड़ रुपए हर साल एवरेज बैंक कमा रहा है। तो काफ़ी बड़ा बैंक है, हमने बात की थी। तो तीन हज़ार करोड़ का प्रॉफिट आया पिछले तीन महीने का। और यहाँ पर देखें तो पिछले साल के मुकाबले इसमें भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ आई है। पिछले साल के थर्ड क्वार्टर बैंक का जो प्रॉफिट था वो था two thousand seven ninety two, तो सब देखें तो लगभग दो सौ करोड़ की ग्रोथ बैंक के नेट प्रॉफिट में आई है पिछले साल के मुकाबले, यानी कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। फिर बात करें नेट इंटरेस्ट इनकम की, तो ये भी इंक्रीज हुई है, छः हज़ार पाँच सौ चौवन करोड़ रुपये बैंक ने पिछले तीन महीने में कमाए हैं। और जबकि पिछले साल मुकाबले इसमें देखें तो ये पाँच हज़ार छः सौ तिरपन करोड़ थे, इसमें लगभग नौ सौ करोड़ के आसपास काफ़ी अच्छी ग्रोथ बैंक के नेट इंटरेस्ट इनकम में भी आई है। उसके बाद देखें नेट इंटरेस्ट मार्जिन, तो बैंक का काफ़ी अच्छा नेट इंटरेस्ट मार्जिन है 5.22% का। अब जैसे बात की बैंक लगभग सारी टाइप की सर्विस देता है, तो बैंक ज़्यादा जो बड़े बड़े बैंक है तो कॉर्पोरेट लोन काफ़ी ज़्यादा करते हैं और बड़े बड़े लोन ज़्यादा करते हैं। तो जो ज़्यादा बड़े लोन होते हैं उसमें बैंक की कमाई थोड़ी कम होती है, क्योंकि जो बड़े कॉर्पोरेट हैं उनके पास में बार्गेन की पावर ज़्यादा होती है, तो उनको जो लोन दिया जाता है वो कम रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया जाता है। तो उस हिसाब से देखें तो बैंक का जो नेट इंटरेस्ट मार्जिन है वो ठीक है। अगर हम इसको छोटे बैंकों से या माइक्रो फाइनेंस वाले जो हमने नए बैंक खोले उनसे कंपेयर करेंगे तो हमें थोड़ा डिफरेंस दिखाई देगा, लेकिन फिर देखें तो 5.22% का काफ़ी अच्छा बैंक का नेट इंटरेस्ट मार्जिन है। हाँ, पिछले साल मुकाबले ये थोड़ा कम जरूर है, पिछले साल 5.47 था, लेकिन अभी भी काफ़ी अच्छा नंबर है। तो काफ़ी अच्छे से बैंक अपना नेट इंटरेस्ट मार्जिन कमा रहा है। इस समय क्या पता लग रहा है कि बैंक जो नेट इंटरेस्ट मार्जिन अच्छा कमा रहा है, मतलब बैंक की जो सोर्सिंग है पैसे की वो सस्ती है और आगे जो लोन जा रहे हैं वो काफ़ी अच्छे अमाउंट में उसको काफ़ी अच्छे रेट ऑफ इंटरेस्ट पे दे रहा है, इसलिए बैंक को अच्छा इंटरेस्ट मार्जिन मिल रहा है। फिर बात करें रिटर्न ऑन एसेट की, तो 2.2% का बैंक का रिटर्न एसेट्स आ रहा है, ये भी काफ़ी अच्छा नंबर है। मिनिमम रिटर्न एसेट जो वो वन परसेंट का होना चाहिए, अगर टू परसेंट उससे ज़्यादा किसी बैंक का तो उसको एक्सीलेंट माना जाता है और इसका टू पॉइंट टू परसेंट आ रहा है तो ये भी काफ़ी अच्छा नंबर है। पिछले साल ये टू पॉइंट फोर सिक्स था तो थोड़ा कम ज़रूर है, लेकिन अभी भी अच्छा ही नंबर है ये।
फिर बात करें कस्टमर एसेट्स, कस्टमर एसेट मतलब जो लोन बैंक ने दिए, क्योंकि जो भी बैंक लोन देता है उसकी एसेट होती है, उसके ऊपर उसको इंटरेस्ट मिलना होता है और पैसा भी वापस होता है, तो वो बैंक की एसेट्स होती हैं। तो अभी बैंक के पास में जो एसेट्स हैं वो हैं 4 लाख करोड़ की, काफ़ी अच्छी एसेट बैंक ने बना ली हैं। और इसमें देखें तो पिछले साल मुकाबले लगभग 60,000 करोड़ जो है बैंक ने ज़्यादा लोन दिए हैं, काफ़ी अच्छे से अपनी एसेट्स को भी इंक्रीज़ करा है। फिर बात करें नेट एनपीए के, ये आना है अभी 0.34%, ये भी कंट्रोल्ड हैं। पिछले साल की बात करें तो 0.43% थे, तो अब ये 0.34 हो गए हैं। तो अच्छे से बैंक अपनी एसेट्स को हैंडल कर रहा है, यानी कि उनके जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स हैं वो कम हैं और बैंक की एसेट क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, बहुत ज़्यादा एनपीए नहीं है, तो बैंक की रिकवरी अच्छी है, सब चीज़ें बढ़िया हैं, अच्छे कस्टमर्स को लोन दे रहे हैं, ये हमें ये डेटा बताता है। उसके बाद करें CASA, current account saving account, बहुत ही अच्छा परसेंटेज है कासा का, 47.7%, यानी कि मोटा मोटा लगभग देखें तो 50% पैसा तो सिर्फ करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट से मिल रहा है। अब जो कासा से पैसा बैंक को मिलता है वो काफ़ी सस्ता पड़ता है दूसरे सोर्सेज के थ्रू, क्योंकि यहाँ पे क्या है, सेविंग अकाउंट में मिनिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट 3 4 5% का और करंट अकाउंट में कोई इंटरेस्ट देना ही नहीं है, तो वो सारा सारा पैसा एक तरीके से बैंक को फ्री में या बहुत कम रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है। और जब आगे वो पैसे को यूज़ करके आगे लोन देते हैं तो उनका प्रॉफिट और नेट इंटरेस्ट मार्जिन काफ़ी अच्छा इंक्रीज हो सकता है दूसरे बैंकों के मुकाबले जिनका कासा कम है। कासा यहाँ पे देखें तो कम ज़रूर हुआ है पिछले साल के मुकाबले 6% का कमी है ये, लेकिन अभी भी काफ़ी अच्छा नंबर है और इसीलिए बैंक को अच्छा इंटरेस्ट मार्जिन यहाँ पे जो हम चेक किया था 5% के आसपास का वो आ रहा है, इसलिए बैंक सारे अच्छे से यहाँ पे काम अपने कर पा रहे हैं। उसके बाद करें सी ए आर यानी कि कैपिटल एडिक्वेसी रेशो, ये बैंक का अभी जो आ रहा है 21.2% का, ये भी बहुत बढ़िया है। 12% मिनिमम होना चाहिए आरबीआई के हिसाब से। यहाँ आप देखें तो 21% का कासा है, सॉरी कैपिटल एडिक्वेसी रेशो। तो ये हमें नंबर क्या बताता है कि बैंक के पास कितनी रिस्क को बेयर करने की कैपेसिटी है, अगर उसके ज़्यादा लॉसेज वगैरह होंगे तो उसको हैंडल कर पाएगा नहीं कर पाएगा, और कितना पैसा उसके पास अवेलेबल है कि वो ज़्यादा लोन देके आगे अपने एडवांसेस बढ़ा के अपना बिजनेस बढ़ा सके। तो 21% काफ़ी अच्छा नंबर होता है बैंक के हिसाब से। इसका मतलब कि अपने लॉसेज को भी अच्छे से हैंडल कर लेगा और साथ साथ अगर कोई जो ज़्यादा लोन उसको जो देने हैं उसको भी काफ़ी अच्छे से यहाँ पे ग्रोथ अपनी कर सकता है। तो कुल मिलाकर बात करें तो अभी तक सारे पैरामीटर बढ़िया हैं, बैंक में देखा सर्विस सारी अच्छी देता है और साथ साथ उसके जो बिजनेस के पैरामीटर हैं वो भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। और अब हम चेक करते हैं बैंक के कस्टमर एसेट्स या लोन प्रोफाइल को कि बैंक ने जो 4 लाख करोड़ के लोन दिए हुए हैं वो अच्छे से डाइवर्सिफाइड हैं या नहीं है और कौन कौन सेक्टर ने बैंक ने एक्सपोजर लिया हुआ है। यहाँ देखें तो लगभग सारे टाइप के बैंक लोन कर रहा है। होम लोन है, loan against property, consumer bank, personal loan, credit card, agriculture, tractor finance, corporate banking, SME, सारे टाइप के बैंक लोन देता है। लेकिन यहाँ देखें तो सबसे ज़्यादा जो एक्सपोजर लिया हुआ है बैंक ने वो होम लोन और लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी में है, 1,02,000 करोड़ का। उसके बाद दूसरा सबसे ज़्यादा एक्सपोजर है कॉर्पोरेट बैंकिंग में 84,000 करोड़ का। तो यहाँ पे बैंक का जो मेन बिजनेस है देखें तो लगभग लगभग 25% हो गया यहाँ पे होम लोन के आसपास जो 4 लाख में से 1 लाख दे दिया, और 20% हो गया कॉर्पोरेट बैंकिंग। तो लगभग कितना हो गया 45% के आसपास का जो एक्सपोजर है वो इन दो सेक्टर्स में है, बाकी सारे में 55% है। तो डिस्ट्रीब्यूटेड अच्छे से है, लेकिन इन फिर भी इन दो सेक्टर के अंदर ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड है बैंक में। उसके बाद देखें यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो सारे ही जितने भी यहाँ पे लोन दिए हैं हर एक सेक्टर में ग्रोथ आई है। यहाँ पे देखें तो होम लोन में 15% की ग्रोथ है, कंज्यूमर बैंक में 20% है, पर्सनल बैंकिंग पर्सनल लोन में 30%, क्रेडिट कार्ड में 52% ग्रोथ आई है, जो कंज्यूमर ये क्या है कमर्शियल व्हीकल्स 31%, 59% ग्रोथ आई है यहाँ पे रिटेल माइक्रो फाइनेंस में। अदर लोन जो बैंक देता है जिसमें गोल्ड लोन वगैरह है उसमें 48% ग्रोथ है। तो सारे ही पैरामीटर पे बैंक के ग्रोथ आई है, यानी कि बैंक का जो लोन प्रोफाइल है वो अच्छे से डिस्ट्रीब्यूटेड भी है और साथ साथ सारे ही जो लोन है वो बैंक के यहाँ पे ग्रो हो रहे हैं। तो काफ़ी अच्छे से अपना बिजनेस बैंक ग्रो कर पा रहा है, सारी चीज़ें हैं, ये हमें डेटा यहाँ पे क्लियर बता रहा है। और अब हम चेक करते हैं बैंक का ज्योग्राफिकल प्रेजेंस कि कहाँ कहाँ पे ब्रांचेस है, कितनी कितनी ब्रांचेस है, किस टाइप की ब्रांचेस है, किस रीजन में ज़्यादा ब्रांचेस हैं, वो हम डेटा यहाँ से चेक करें। यहाँ पे देखें तो पहले तो पैन इंडिया प्रेजेंस है, सब जगह बैंक की ब्रांचेस हैं हर एक स्टेट में इंडिया के। टोटल जो ब्रांचेज अभी हैं वो है 1869 की। इसमें से जो वेस्टर्न इंडिया है वहाँ पे 588 यानी कि 31% ब्रांचेज हैं, नॉर्थ इंडिया में 574, साउथ में 549। यहाँ आप देखें तो लगभग 30% के आसपास, 30 30 30 90% ब्रांचेस तो यहीं पे ही हैं तीन स्टेट मतलब तीन रीजन के अंदर। ईस्टर्न इंडिया में बैंक की ब्रांचेस कम है, यहाँ पे 158 ब्रांचेस यानी कि 9% की ब्रांचेस यहाँ पे हैं। तो सब देखें तो पूरे इंडिया में अच्छे से डिस्ट्रीब्यूटेड है ब्रांचेस, ईस्ट इंडिया में थोड़ा कम है। उसके बाद बात करें कि कौन कौन से रीजन है कि मेट्रो सिटीज़ में कितनी ब्रांचेस हैं, अर्बन सेमी अर्बन देखें तो मेट्रो में 46% सबसे ज़्यादा जो ब्रांचेस हैं वो बड़े बड़े शहरों में ही है बैंक की, वहाँ से उनको ज़्यादा बिजनेस भी आता होगा। अर्बन में 21%, सेमी अर्बन 17%, रूरल में 16%, लेकिन वहाँ पे ज़्यादा ज़रूर है मेट्रो में। फिर भी देखें तो सब जगह अच्छे से ब्रांचेज हैं, 20% के आसपास की बाकी सब जगह की एवरेज है। तो कुल मिला के देखें तो अच्छे से डिस्ट्रीब्यूटेड है बैंक का ब्रांच नेटवर्क। फिर बात करें एटीएम की तो 3239 एटीएम्स हैं और नंबर ऑफ करेंसी चेस्ट ये भी 8 है। करेंसी चेस्ट होता है जहाँ पे आरबीआई अपना पैसा रखवाता है दूसरे बैंकों में डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, एटीएम के लिए देखते हैं तो गोडाउन हो गया पैसा रखने का, जहाँ पे मेनली पैसा रखा जाता है, वहाँ से भी बैंक को थोड़ी बहुत इनकम होती है, रेंट वगैरह सब चीज़ें मिलती हैं। तो उस हिसाब से देखें तो बैंक की जो ब्रांच है, बैंक का जो नेटवर्क काफ़ी अच्छे से डिस्ट्रीब्यूटेड है, रूरल एरिया में भी प्रेजेंस है, अर्बन एरिया में भी है और बड़े शहरों में सबसे ज़्यादा बैंक ने एक्सपोजर लिया हुआ है अपनी ब्रांचेस का। तो इस तरह से अगर बैंक का सारा हम देखें अब तक का जो बिजनेस प्रोफाइल देखा, हमने क्लियरली देख लिया कि बैंक ए टू जेड सारी फाइनेंशियल सर्विस प्रोवाइड करता है, हर तरह के कस्टमर को प्रोवाइड करता है और पूरे पैन इंडिया में इसका नेटवर्क भी है। तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग बिजनेस जो है वो बैंक डेवलप कर चुका है, काफ़ी अच्छे से मार्केट एक्विजिशन है और चौथा सबसे बड़ा बैंक है, ये भी हमने बात कर ली थी मार्केट कैपिटल के हिसाब से। तो कुल में बात करें तो बिल्कुल स्ट्रॉन्ग बैंक का आज के बिजनेस प्रोफाइल हमें दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों अभी तक तो बात हमने कर ली बैंक के पूरे बिजनेस प्रोफाइल की, साथ साथ बैंक के ब्रांच के नेटवर्क्स की।
अब हम चेक करेंगे बैंक के पिछले पाँच साल का डेटा, जिससे हम अच्छे से उसका फाइनेंशियल एनालिसिस कर सकें और सारी डिटेल हमें मिल सके कि पिछले पाँच साल में बैंक ने कैसी ग्रोथ दिखाई है, कैसा परफॉर्मेंस करा है। और यहाँ पे चेक करें पिछले पाँच साल का डेटा, तो सबसे पहला जो पैरामीटर हम चेक करते हैं बैंक का होता है डिपॉजिट। यहाँ पे देखें तो 2019 में बैंक के पास में थे दो लाख छब्बीस हज़ार करोड़ के आसपास के डिपॉजिट और हर साल ये इंक्रीज़ हुए हैं। और 2023 में जो क्लोजिंग हुई थी उस समय बैंक के पास जो डिपॉजिट थे वो थे तीन लाख तिरसठ हज़ार करोड़ के। देखें देखें तो काफ़ी अच्छे से पैसा बैंक के पास में लोग डिपॉजिट करा रहे हैं। तो क्लियर हमें पता लग रहा है कि बैंक की जो एक ब्रांडिंग है, बैंक का जो नाम है वो अच्छा है, लोगों को ट्रस्ट है, इसी लोग अपना पैसा बैंक के पास में डिपॉजिट करा रहे हैं। लगातार हर साल ग्रोथ दिखाई दे रही है। बात करें परसेंटेज में भी तो तेरह परसेंट काफ़ी अच्छे सी जी आर से ग्रोथ यहाँ पे बैंक के बैंक ने पिछले पाँच साल में दिखाई है। जैसे हमने पहले बात की थी, ऑलरेडी काफ़ी बड़ा बैंक है और काफ़ी ज़्यादा मार्केट ऑलरेडी एक्वायर कर चुका है, तो इस तरह के बैंक में बारह पंद्रह परसेंट की साल की ग्रोथ काफ़ी अच्छी रहती है। अगर हम उसको दूसरे जो अभी हमने मेरी पुरानी वीडियो देखी उसमें हम देखा था स्मॉल फाइनेंस बैंक वाले तीस तीस परसेंट से ग्रोथ कर रहे थे पिछले पाँच साल में। अब क्योंकि वो बैंक अभी छोटे हैं, उनको ज़्यादा मार्केट अभी है और छोटे एरिया में वो काम करें तो वहाँ पर उनको ग्रोथ शुरू में ज़्यादा दिखाई देती है, लेकिन जब बैंक ज़्यादा बड़ा हो जाता है तो एक ग्रोथ देखें तो थोड़ी स्लो हो जाती है। तो उस हिसाब देखें तो अच्छी ग्रोथ है बैंक की, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ऐसी बात करें एडवांसेज या लोन्स की तो दो लाख पाँच हज़ार करोड़ के आसपास के बैंक के लोन थे 2019 में और ये भी 2023 में बढ़ के तीन लाख बीस हज़ार करोड़ के आसपास हो गए। यहाँ पे भी देखेंगे तो हर साल बैंक ने अपने लोन भी ग्रो करे हैं और पिछले पाँच साल में बारह परसेंट के काफ़ी अच्छे सी जी आर से बैंक ने अपने लोन्स में भी ग्रोथ दिखाई है। ऐसी बात करें नेट इंटरेस्ट इनकम की, अब क्योंकि डिपॉजिट भी इंक्रीज हो रहा है, लोन भी इंक्रीज हो रहा है, तो नेट इंटरेस्ट इनकम भी बैंक की अच्छे से इंक्रीज हुई है। ग्यारह हज़ार दो सौ छः करोड़ था यहाँ पे दो हज़ार उन्नीस में और इक्कीस हज़ार पाँच सौ बावन करोड़ हो गए यहाँ पे दो हज़ार तेईस में। इसमें भी देखें तो बैंक ने अट्ठारह परसेंट के काफ़ी अच्छे सी जी आर से बैंक ने जो अपने नेट इंटरेस्ट इनकम है इसमें ग्रोथ दिखाई है। डिपॉजिट बढ़े थे तेरह परसेंट से, एडवांस बढ़े थे बारह परसेंट से, लेकिन जो नेट इंटरेस्ट इनकम है वो अट्ठारह परसेंट से इंक्रीज हुई है। तो काफ़ी अच्छे से बैंक अपनी प्रॉफिटेबिलिटी मेंटेन कर रहा है, ये नंबर्स हमें बता रहे हैं। ऐसी बात करें नेट इंटरेस्ट मार्जिन की तो three point seven two percent के आसपास का जो था दो हज़ार उन्नीस में बैंक का नेट इंटरेस्ट मार्जिन था, अब काफ़ी अच्छे से इंक्रीज होकर four point five five percent हो गया दो हज़ार तेईस में। इसमें भी देखें तो अच्छे से बैंक का नेट इंटरेस्ट मार्जिन बढ़ा है, इसीलिए बैंक की नेट इंटरेस्ट इनकम भी इंक्रीज हुई थी। अगर हम एवरेज देखें पिछले पाँच साल का तो फोर परसेंट की एवरेज आ रही है बैंक के नेट इंटरेस्ट मार्जिन की, जो कि काफ़ी अच्छा नंबर है। जैसे हमने पहली बात की थी, बैंक कॉर्पोरेट फाइनेंसिंग में है, बड़े बड़े लोन ज़्यादा करता है, तो उस हिसाब से बैंक का जो इंटरेस्ट जाता है वो थोड़ा कम रेट ऑफ इंटरेस्ट जाता है, बताए बजाय रिटेल बैंकिंग में जो ज़्यादा बैंक काम करते हैं। उसके बाद करें नेट प्रॉफिट की तो चार हज़ार आठ सौ पैंसठ करोड़ का बैंक का दो हज़ार उन्नीस में था, यहाँ देखें तो दस हज़ार नौ सौ करोड़ के आसपास हो गया, डबल से भी ज़्यादा प्रॉफिट हो गया बैंक का पिछले पाँच साल में। इसमें देखें तो बाईस परसेंट के काफ़ी अच्छे सी जी आर से बैंक ने पिछले पाँच साल में ग्रोथ दिखाई है, बाईस परसेंट से बैंक का जो नेट प्रॉफिट वो इंक्रीज़ हुआ है। तो सारे ही नंबर बढ़िया हैं अभी तक, कोई दिक्कत वाली बात हमें दिखाई नहीं दे रही है।
ऐसी बात करें नेट एनपीएस की तो 2019 में 0.75% के थे, जो कि अब काफ़ी अच्छे से रिड्यूस होकर three point zero point three seven हो गए हैं। तो काफ़ी अच्छे से बैंक ने अपने एनपीएस को कंट्रोल करा है, काफ़ी अच्छी एसेट क्वालिटी है। तो उस आप देखें तो कंट्रोल एनपीए है। तो सारे पैरामीटर हम चेक करें तो बैंक के डिपॉजिट, एडवांस सब में बैंक ने ग्रोथ दिखाई है, काफ़ी अच्छे से बिजनेस अपना कैरी कर रहा है, ये सारे डेटा हमें बता रहा है। तो बैंक का पिछले पाँच साल का डेटा भी अच्छा है और करंट प्रोफाइल हम चेक की थी वो भी काफ़ी अच्छी है, सारे उसमें नेट इंटरेस्ट मार्जिन जो एनपीएस वगैरह है वो भी सब कंट्रोल दिखाई दे रहे थे। तो कुल मिलाकर बात करें तो हम बिल्कुल क्लियरली कह सकते हैं कि फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग बैंक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो अगर हम अपना पैसा इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो बिल्कुल एक अच्छा Invesment ऑप्शन है, और अगर हमने ऑलरेडी अपना पैसा इन्वेस्ट किया है तो बिल्कुल इन्वेस्ट रखना चाहिए। सारे पैरामीटर सब चीज़ें बढ़िया हैं, लगातार बैंक ग्रो कर रहा है, तो हमारा पैसा एक तरीके से बात करें तो अभी बिल्कुल सुरक्षित है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और अब हम बात करते हैं बैंक के शेयर प्राइस की और बैंक की वैल्यूएशन के हिसाब से। तो अभी जो बैंक का शेयर प्राइस आ रहा है वो आ रहा है सोलह सौ पैंतीस रुपये का, जबकि लास्ट वीक्स का जो प्राइस था वो अट्ठारह सौ पैंतालीस रुपये था, और एक वीक में ही दस परसेंट अभी डाउन हुआ है, प्राइस गिर गया है बैंक का थोड़ा सा। तो उन लोगों के लिए एक अच्छा टाइम हो सकता है जो इस बैंक में इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं, क्योंकि प्राइस थोड़ा कम हुआ है तो हम एक एंट्री ले सकते हैं। लेकिन हमारी तरफ से कोई रिकमेंडेशन नहीं है आपको किस प्राइस पे या इन्वेस्ट करना है या फिर नहीं करना है। आप थोड़ा अपना भी होमवर्क कीजिए, अपनी रिसर्च कीजिए, फिर आप डिसाइड कीजिए कि आपको इस बैंक में इन्वेस्ट करना है नहीं करना है। लेकिन बात करें तो बैंक की सारी प्रोफाइल अच्छा है, सब चीज़ें बढ़िया है, सारी डेटा आपको दे दी है। और साथ साथ बात करें तो एक जैसे हमने क्लियर बात की थी, बैंक फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, लेकिन प्राइस के हिसाब से आपको ज़रूर सोचना चाहिए कि सस्ता हमें लेना है तभी फ़ायदा होगा, अगर महंगे प्राइस में इन्वेस्ट करेंगे तो हमें प्रॉब्लम हो सकती है। तो इससे बात करें तो Kotak Mahindra Bank के बारे में आपको डिटेल नॉलेज दे दी है। आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगेगी। आपने इस वीडियो को देखने के लिए और मुझे इतना समय दिया उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।